मैं Shehzad Poonawalla का रुख करता हूं डायरेक्टली। Shehzad Poonawalla, बटोगे तो कटोगे bjp की रणनीति है। आज हम देख रहे हैं कि bjp के कुछ नेता टी शर्ट डाल के भी घूम रहे हैं कि बटोगे तो कटोगे। कपिल मिश्रा ने वो टी शर्ट डाल के ट्वीट करा। bjp के दिल्ली के नेता हैं, विधायक का चुनाव लड़ चुके हैं। पॉइंट ये है, गिरिराज सिंह यात्रा निकाल रहे हैं, आपके नेता पोस्टर लगा रहे हैं। विनय सहस्त्रबुद्धे जो कि भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं में से एक हैं, यानी सीनियर लीडर्स में से एक हैं, उन्होंने भी मराठी में लिखा कि अगर महाराष्ट्र में वोट कटेगा तो फिर क्या होगा।
देखिए, जैसे आपने अनइंटरप्टेड टाइम इनको दिया तो मुझे भी उतना ही समय दीजिए।
बिल्कुल
मैं पूछना चाहता हूं कि united we stand divided we fall, ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। अगर योगी जी जो भगवा कपड़ा डालते हैं वो कह दे, मोदी जी कह दे, सरसंघ चालक जी कह दे, तो वही बयान जो है हमारे लैब से निकलता है। पर वोट जिहाद पर फयाज मियां कुछ नहीं बोल पाएंगे, क्योंकि वोट जिहाद सेकुलर है। वोट जिहाद सेकुलर है कि भारत के लोग, हिंदू समाज एक हो जाए। अब देखिए यहां पर उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की कि किस प्रकार से मुसलमानों के बारे में बोला जाता है। सुनिए,
मठाधीश और माफिया में कोई ज्यादा फर्क नहीं होता। मठाधीश।
मठाधीश और माफिया में फर्क नहीं होता।
मठाधीश माफिया होता है, मंदिर जाने वाले लड़की को छेड़ते हैं, हिंदू टेरर होता है, हिंदुत्व आईसिस होता है, बीच में नहीं, ये ओपनिंग स्टेटमेंट में बीच में नहीं,
अरे आपको जब मुहावरों का मतलब नहीं पता है।
अनइंटरप्टेड, अन
आईसिस होता है, 26/11 हिंदू टेरर होता है, द्वारका में नाटक होता है, कृष्ण ने अर्जुन को जिहाद सिखाया, हिंदू डर्टी वर्ड होता है, हिंदू धर्म धोखा होता है, सनातन समाप्त कर देंगे, सनातन बीमारी होती है। इसमें से एक बयान नहीं बोलेंगे।
जी जी
अभी फयाज जी ने हिंदू धर्म को लेकर तो बड़ी जातियों के बारे में ज्ञान दिया, पर आपको पता है मैं फयाज जी के साथ बैठ नहीं सकता क्योंकि मैं पसमानदा, हाँ फराज जो भी है, ये सैयद अपने आप को मानते हैं, मैं पसमानदा हूं।
फराज,
अंसारी, घोसी, धोबी, हलालखोर, इनको मस्जिदों में घुसने नहीं दिया जाता है, इनको रास्तों में सड़कों में नहीं उतरने दिया जाता है। एक बार बताइए कि मुसलमानों में जातिगत भेदभाव है कि नहीं है? मुसलमानों में जातिगत भेदभाव है कि नहीं है?
मैं मैं आपको मैं
बताइए बताइए फयाज,
है कि नहीं है?
अमीर जी,
है कि
फयाज किदवई
अमीर जी,
नहीं है? और
साहब बताइए। ठीक है, अब
अमीर जी सुनिए, अरे
पसमानदा की कभी बात नहीं करते,
आप शांत होइए, दो मिनट, दो
सुनिए, आप
हिंदू को डिवाइड करो,
मिनट, दो मिनट हुए।
सुनिए, आप
ओके
मुसलमान का वोट जिहाद कराओ।
अमीर जी मैं चैलेंज करता हूं इनको, सुनिए, जातियां हैं, मैं हैं, मैं चैलेंज करता हूं, मैं मैं चैलेंज करता हूं।
ओके ओके ओके, क्या मुसलमानों में जातियां होती हैं? ना ना, फयाज किदवई, किदवई है, ठीक है, तो गिन, गिनवाते हैं आप, गिनवाते हैं जैसे दलित, महादलित, पिछड़ा, अति पिछड़ा गिनवाते हैं, क्या मुसलमानों में जाति गिनवाई जाती है?
अरे सर सुनिए तो आप, अमीर जी जातियां हैं,
यहाँ पे ठाकुर ब्राह्मण, ठाकुर ब्राह्मण, वैश्य, सैनी, मौर्य।
मैं मैं अरे अमीर जी जातियां हैं, लेकिन मैं शहजाद जी से बोलता हूं, आपको मैं breaking news दे रहा हूं कि अफर्मेटिव एक्शन के लिए अगर मुसलमानों को जातियों में बांटना है तो मैं उसका समर्थन करता हूं।
जी जी बोलिए।
बताइए, आप अफर्मेटिव एक्शन देंगे?
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड।
आप तो मुसलमानों को जो ओबीसी का थोड़ा बहुत आरक्षण मिल रहा है, आप तो उसकी, उसको भी खत्म करने की बात करते हैं।
ठीक है, शहजाद, शहजाद की टर्न है।
ये बात करते हैं, ये
आपने, आपने पॉइंट रखा, ये you
अब आ गई बात।
साइकोफेंसी की हद है।
made your point sir, silence, silence, okay,
मैं तो बोलता हूं
अब आपने देखा एजेंडा क्या है? एजेंडा ये,
ये
let him make his point ना, ओके
वो उन्होंने क्या मुहावरा दिया था, चाय से ज्यादा केटली गर्म। एनीवेज, अब मैं बताना चाहता हूं, देखिए अगर ये अफर्मेटिव एक्शन के लिए है ना, अफर्मेटिव एक्शन के लिए है ना, अब बताइए कि अगर मुसलमान धर्म में इतनी जातियां हैं तो एंटी कन्वर्जन लॉ का विरोध क्यों करते हैं, जहां पर बोला जाता है कि मुसलमान होने से कास्ट डिस्क्रिमिनेशन खत्म हो जाएगा। अगर कास्ट डिस्क्रिमिनेशन है तो एंटी कन्वर्जन लॉ का विरोध ना करें। बोले Samajwadi party anti conversion law के साथ है, क्योंकि मतलब आपको ढकोसला दिया जाता है।
ठीक है। अब मैं बा, बाकी मेहमानों को भी लेने के लिए लेके आने दीजिए चर्चा में।
है कि इस्लाम में आने के बाद कोई कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। बोलो बोलो क्या होता है, बोले होता है इस्लाम में।
ओके ओके, मैं बाकी, ओके ओके, एक सेकंड, मैं आपको मैं एंटी कन्वर्जन लॉ पर आपसे आगे राय लूंगा। तिवारी जी देखिए, आप पेशे के से क्रिकेटर हैं, यानी क्रिकेट बैट, आप बैटिंग बॉलिंग जो भी करते होंगे।
हाँ हाँ खिलाड़ी थे।
एक सवाल बताइए, ये कहां से एक नई आप कहानी लेके आ गए कि अब लालू प्रसाद यादव को भारत रत्न दे देना चाहिए? किस चीज के लिए?
किस चीज के लिए?
bjp कह रही है किस चीज के लिए दे?
अरे भाई, बीजे bjp क्या कहेगी?
भ्रष्टाचार के लिए?
आदरणीय लालू प्रसाद जी तो 35 वर्षों से bjp लड़ाई लड़ रही है, राजनीतिक लड़ पा रही है। आदरणीय लालू प्रसाद जी गरीबों के मसीहा हैं, सामाजिक न्याय के पुरोधा हैं, महानायक हैं। ये कोई भुला सकता है, कोई मिटा सकता है क्या? क्यों नहीं मिलना चाहिए? इसमें आप क्या सवाल कर रहे हैं? bjp bjp की हैसियत है आदरणीय लालू प्रसाद जी के सामने राजनीतिक लड़ाई लड़ने की। देख रहे हैं क्या क्या हो रहा है, इसके बाद भी नंबर वन पार्टी है बिहार में राष्ट्रीय जनता दल। देखिए, हम लोगों का स्पष्ट मानना है, अभी ये ज्ञान दे रहे थे हिंदू मुसलमान, ये देश की खूबसूरती है। न हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है, इंसान बनेगा। हम ये कहते हैं, इसलिए कहा जाता है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा।
तो बिल्कुल ये तेजस्वी यादव क्यों कह रहे हैं कि ईंट से ईंट बजा देंगे?
लेकिन लेकिन हम बता रहे हैं, लेकिन ये बोल रहे हैं बटोगे तो कटोगे, इन नौजवानों को बता रहे हैं। हम कह रहे हैं पढ़ोगे तो बढ़ोगे। ये कब बोलेंगे? ये पढ़ाई लिखाई दवाई कमाई सिंचाई, ये तेजस्वी यादव का मॉडल है। ये कहते हैं तलवार बांटो, हम कहते हैं कलम बांटो, यही लड़ाई है।
तो ई, अच्छा, ईंट से ईंट किसकी बजाई जा रही है?
ईट से ईट उसकी बजाई जाएगी जो दंगा भड़काएगा, जो हिंदू मुसलमान में झगड़ा कराएगा, जो नफरत फैलाएगा, जो समाज में तलवार बांटेगा। ये देश में सबको अधिकार है, ये देश धर्मनिरपेक्ष है, इसलिए इसको जो लोग जो लोग इस, एक मिनट, जो लोग जो लोग जो लोग इस तरह की बात कर रहे हैं वो सबसे बड़े हिंदू के दुश्मन है।
तो आपको क्या लगता है ये जो हिंदू यात्रा है उत्तर प्रदेश से बिहार तक, ये नफरत का एजेंडा है? ठीक है,
हिंदुस्तान में 80% हिंदू है। इतना कायर है, डरपोक है हिंदू जो डरा रहे हैं। क्यों हिंदू को इतना कायर समझ रहे हैं?
ठीक है, ओके स्वामी दीपांकर, सर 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 आपका पॉइंट है, ये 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 पॉइंट है कि तलवार, ठीक है, नफरत के खिलाफ है, तलवार मत बांटो, प्यार बांटो, मोहब्बत बांटो, और मोहब्बत की दुकान के आप भी ग्राहक बन जाइए।
हिंदुस्तान में हिंदुओं को कोई डरा नहीं सकता है। हम हैं नफरत के खिलाफ।
आप लोग क्यों नफरत बांट रहे हैं? ये आरोप लग रहा है। गिरिराज सिंह नफरत फैला रहे हैं, योगी आदित्यनाथ बटेंगे और कटेंगे कह रहे हैं। क्या कहना चाहते हैं स्वामी दीपांकर?
मैं दो तीन बात कहूंगा अमीश भाई,
ना हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है, इंसान बनेगा।
ना हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, इतना उसको भागों में बांट दीजिए कि वो क्या बनेगा उसे खुद भी नहीं पता लगेगा। अभी <clears throat> मैं दो तीन दो तीन चीजें बोलूंगा, खास खास जो बात है।
बोलिए।
हिंदू जोड़ो यात्रा या सनातन जोड़ो यात्रा या भिक्षा यात्रा या हिंदू स्वाभिमान यात्रा, जातियों में विभक्त सनातन को एक करने की है, उससे किसी राजनीतिक व्यक्ति और राजनीति लेना देना चवन्नी नहीं है। मैंने खुद मंच से इस बात को कहा कि यह यात्रा किसी दल की नहीं है, बल्कि संगठित हुए 100 करोड़ लोगों के बल की है। जातियों में विभक्त सनातन को अगर एक करना गुनाह है तो पुणे की यरवदा जेल से जब कम्युनिस्ट कब एक अवार्ड का घोषणा किया गया तो गांधी जी धरने पर बैठ गए कि मेरे देश को मत बांटिए। मैं अकेला नहीं हूं। अगर जातियों में विभक्त सनातन को एक करना कोई अपराध है तो अपराधी हो सकते हैं दादा, मगर जातियों में बटे हुए हिंदुओं को जोड़ना कौन सी डिक्शनरी में लिखा है कि गुनाह है? कौन सा संविधान में लिखा है कि अपराध है?
पर बटोगे तो कटोगे कहना सही है,
बटोगे तो कटोगे का अर्थ क्या है? कटोगे कटोगे का अर्थ मात्र तलवार लेकर काटना है, यही आप समझ रहे होंगे।
क्या है बता दीजिए।
मैं बिल्कुल समझ रहा हूं, आप यही समझ रहे होंगे। बटोगे कटोगे का अर्थ यह है कि आप अपनी जड़ों से भी कट जाते हो। यह यात्रा 23 महीने की है। इस यात्रा ने 80 लाख हिंदुओं को एक किया और यह यात्रा आगे भी निरंतर चलती रहेगी। इस यात्रा से किसी राजनीति का लेना देना नहीं है, ना मैं कुछ राजनीति का हिस्सा हूं, मगर मैं अब से पहले कर रहा था। 6 दिन अगर किसी व्यक्ति ने मेरा साथ दिया तो मैं आ, विवेक भाई को कहता हूं, मृत्युंजय भाई बैठे हैं, अन्य 4 लोग बैठे हैं, चले मेरे साथ यात्रा में। मैंने कब रोका? कब रोका?
ठीक है, ठीक है, आपने अपनी बात को रख लिया, लेकिन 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 मैं सीधा रुख करता हूं आपका विवेक। विवेक, आपको भी यात्रा का न्योता है, आप भी चले जाइए।
अरे भाई दंगाई यात्रा में कौन जाए? आप सुनिए, इस वक्त हम हम तो उसको दंगाई यात्रा कह रहे हैं, वो हिंदू स्वाभिमान यात्रा नहीं है, उसका नाम है दंगाई यात्रा।
दंगाई यात्रा है वो।
हिंदू का स्वाभिमान तो दंगा होगा ही भाई, सही कह रहे हैं,
यात्रा करते चलो, दंगे कराते चलो, समाज को बांटते चलो, भाजपा को जिताने की कोशिश करो, यह है एजेंडा। गिरिराज सिंह कौन है? पॉलिटिकल नहीं है, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, वकील हैं, कौन है? आप कह रहे हैं कि आपकी यात्रा नॉन पॉलिटिकल है, उसकी अगुवाई जो आदमी कर रहा है वो सबसे बड़ा डिविसिव आदमी है देश और बिहार की पॉलिटिक्स का, और उसको एडवाइस करने वाला मेन आदमी कौन है? सबसे खतरनाक खतरनाक शख्स इस देश का, वो ये खड़े हुए हैं। अमीश जी की डिबेट में रेगुलर आते हैं, पीछे खड़े रहेंगे, एडवाइजर यही है, प्लानर यही है, सारी सोच इनकी है, और गिरिराज सिंह को आगे कर दिया। यह है कि नहीं, ये बताइए। आप भिक्षा यात्रा से शुरू हुए थे, सुनिए, आपने कहा था, मैंने पूछा था आपसे और अमीश जी के सामने पूछा था, इस भिक्षा यात्रा का क्या मकसद है?
बोलने देना
आपने बोला साहब जो विभिन्न जातियां उनको जोड़ना। मैंने बोला बड़ी अच्छी बात है। मैंने बोला पूरे भारत को जोड़ो, तो आपने बोला ठीक है साहब, इसमें मुसलमान भी आए, ईसाई भी आए, मैं उसका भी स्वागत करूंगा।
नहीं,
आज आप बताइए, हिंदू स्वाभिमान यात्रा के बजाय भारत स्वाभिमान यात्रा कब निकालेंगे आप?
गलत।
यह बताइए मुझे, भारत स्वाभिमान यात्रा।
अब मुझे Amish Amish कहने दे, हाँ कहने दीजिएगा।
ठीक है, ठीक है, you made your point, you made your point. Swami Diwakar, 10 second, 10 second, make your point, 10 second, then then Shehzad and Sanjay Gupta. Okay.
मैंने आज तक नहीं कहा कैमरे के सामने झूठ नेता ही बोल सकता और वो आप बोल गए। मैंने आज तक नहीं कहा, मैं ईमानदारी से कह रहा हूं।